चलो आज बनाते हैं एकदम सादा और satvik bhojan, वो भी बिल्कुल लाइट वेट और घर जैसा। Hey guys it's me again मेरा नाम कविता है और मैं मुंबई में रहती हूँ। कभी कभी ऐसा होता है कि आज कुछ नहीं खाना है या फिर आज कुछ खाने का मन ही नहीं है, परंतु जब भी कुछ खाने का मन नहीं है, पर थोड़े घंटे के बाद भूख लगी जाती है। ऐसे सिचुएशन में ना मैं बिल्कुल लाइट वेट खाना बनाती हूँ, यानी कि पेट भी भरा रहे और भूख भी ना लगे और साथ साथ में हेल्दी भी हो। तो कभी कभी ना सुबह का नाश्ता इतना हैवी हो जाता है तो दोपहर को खाने का मन ही नहीं होता है। परंतु अगर दोपहर में खाना नहीं खाती हूँ ना तो शाम को भूख लग जाती है। तो इसलिए मैं क्या करती हूँ कि दोपहर का खाना कभी कभी एकदम लाइट वेट बनाती हूँ। तो आज मैंने दोपहर में बनाया है lauki और टमाटर की सब्ज़ी और साथ में खिचड़ी। खिचड़ी मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि रोटी खाने का मन नहीं था। नॉर्मली मैं कभी कभी इसके साथ रोटी भी खा लेती हूँ या फिर दाल चावल के साथ भी खा लेती हूँ, परंतु आज मुझे बिल्कुल भी लाइट खाना था, मुझे हैवी नहीं खाना था, इसलिए मैंने lauki और टमाटर की सब्ज़ी के साथ बनाई है खिचड़ी। तो सबसे पहले हम सब्ज़ी बनाएंगे। सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने lauki और टमाटर काट लिया है। इधर मैंने एक पूरी lauki और दो से तीन टमाटर लिए हैं। तो ये सब्ज़ी मैं नॉर्मली cooker में बनाती हूँ। तो cooker में मैंने पाँच से छः टेबलस्पून ऑयल लिया है। राई, जीरा, हींग और कड़ी पत्ता का तड़का लगाना है। उसके बाद lauki और टमाटर को छोंक देना है। फिर घर के नॉर्मल से मसाले डाल देना है। आधी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर, डेढ़ चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार हमें नमक डाल देना है। थोड़ी देर के लिए हमें अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ी देर के बाद ना lauki में से पानी निकल आएगा, क्योंकि lauki में ना बहुत सारा पानी होता है, इसलिए lauki हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। आप देख सकते हो बहुत सारा पानी निकल आया है। इसलिए जब भी मैं ये सब्ज़ी बनाती हूँ तभी इसके अंदर ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ और सिर्फ आधा ग्लास जितना पानी डालना है। हाई फ्लेम में हमें cooker में तीन से चार सीटी बजाना है। चलो तब तक हम खिचड़ी बना लेते हैं। तो खिचड़ी बनाने से पहले ना मैं खिचड़ी को भिगो के रखती हूँ। सबसे पहले मैंने आधा कप चावल, आधा कप मैंने हरी मूंग की दाल और आधा कप मैंने मसूर की दाल लिया है। तो दाल चावल को हमें अच्छे से धो लेना है। उसके बाद हमें कम से कम आधे घंटे के लिए भिगो के रखना है। खिचड़ी को रख दो साइड में। आप देख सकते हो सब्जी ना पक गई है। ये है lauki और टमाटर की मज़ेदार रस्से वाली सब्जी।
lauki और टमाटर की सब्जी और खिचड़ी दोनों ही बहुत ही हेल्दी और सेटिस्फाइड डिश है, जो नॉर्मली जब कुछ खाने का मन नहीं होता तब बना देते हैं। ये एक हल्का न्यूट्रिशन कॉम्बिनेशन है। ये सब्जी डाइजेशन करने में आसान होती है। तो जब भी मैं खिचड़ी को पकाती हूँ तो उसको मैं आधे घंटे तक भिगो के रखती हूँ। उससे क्या होगा कि खिचड़ी बहुत ही जल्दी से पक जाती है। cooker के अंदर मैंने एक गिलास जितना पानी डाला है। स्वाद अनुसार हमें नमक डाल देना है। खिचड़ी को हमें हाई फ्लेम में एक सीटी बजाना है और धीमी आंच पे हमें दो सीटी बजाना है। तो अगर आपने खिचड़ी को भिगो के रखा है तो तीन सीटी में ही खिचड़ी पक जाएगी। दस मिनट ही हुआ है कि खिचड़ी पक गई है। आप देख सकते हो खिचड़ी बहुत ही अच्छी तरह से पक गई है। तो मेरा दोपहर का खाना बन चुका है, जो एक टाइप का satvik bhojan है, जिसमें मैंने ना ही प्याज डाला है और ना ही लहसुन डाला है। आप चाहे तो ऊपर से प्याज डाल के भी खा सकते हो। तो ये खाना हमने बहुत ही कम मसाले इस्तेमाल करके बनाया है, इसलिए ये एक लाइट वेट कंफर्टिंग ऑप्शन बन जाता है। वही खिचड़ी एक वन पॉट डिश है, जो राइस और दाल दोनों का बैलेंस कॉम्बिनेशन है, जो लोगों को बीमार होने पर लाइट मील के रूप में पसंद आता है। और लौकी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिट होता है, जिसे हार्ट का प्रॉब्लम हो या फिर शुगर की बीमारी हो या फिर जिसमें पानी की मात्रा कम हो तो lauki ki sabji तो ज़रूर खानी चाहिए। तो आप भी मेरे ये रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करना। आप चाहे तो इसको रोटी के साथ भी परोस सकते हो या फिर ऑफिस या फिर टिफ़िन बॉक्स में भी लेके जा सकते हो। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। चलो बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।